हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं determinants of demand, मतलब डिमांड किन किन चीज़ों पे डिपेंड रहती है वो देखने वाले हैं। पहला उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है price. Price determines the demand of a commodity to a large extent. Extent मतलब ज़्यादा मात्रा में प्रभावित करती है प्राइस। कैसे? Customer refer to purchase a product in large quantity when price of a product is less. अगर किसी product की प्राइस कम होगी तो कस्टमर क्या रेफर करता है, उस product को लार्ज क्वांटिटी में खरीदी करता है, मतलब ज़्यादा प्रमाण में उसको ज़्यादा खरीदी करता है अगर प्राइस कम हुई तो। और and they purchase a product in small quantity, कम खरीदी करता है कब, when price of a product is high. अगर प्राइस ज़्यादा होगी तो कम खरीदी करेगा और प्राइस कम हुई तो ज़्यादा खरीदी करेगा। देखिए हमने लॉ ऑफ डिमांड में क्या देखा था, प्राइस बढ़ेगी तो क्या होगा, डिमांड कम होगी, और प्राइस कम होगी तो डिमांड बढ़ेगी, बस यही है प्राइस। ये पहला पॉइंट है। सेकंड पॉइंट है Income. Income कैसे डिपेंड डिपेंड करती है। देखो income of a consumer decide purchasing power. Income से उसकी परचेसिंग पावर, परचेसिंग मतलब हम पैसा हमारे पास कितना और हम कितना खरीद कर सकते हैं, उसको बोलते हैं परचेसिंग पावर। ये कैसे इसको डिमांड करती है, विच इज टर्न इन्फ्लुएंस, इसको प्रभाव करती है the demand of the product. जो Income है ना, ये आपके पास अगर आपकी ज़्यादा Income है तो आप ज़्यादा डिमांड करोगे, और आपकी कम Income है तो आप कम डिमांड करोगे। अब वो कैसे देखें, राइज इन Income, कम होना, rise in income will lead to a rise in demand. Rise मतलब बढ़ना, अगर आपकी Income बढ़ेगी तो आप क्या करोगे, आपकी डिमांड भी बढ़ेगी for the commodity of a commodity. And fall in income, अगर Income कम हुई तो क्या होगा, will lead to a fall in demand for a commodity. अगर आपकी Income बढ़ेगी तो आपकी डिमांड बढ़ेगी, और अगर आपकी Income कम होगी तो आपकी डिमांड कम होगी। बस ये दो पॉइंट, पहला कौन है प्राइस और दूसरा Income. अभी हम तीसरा पॉइंट देख अभी हम तीसरा पॉइंट देखते हैं। तीसरा पॉइंट है size of population. Size of population कैसे इफेक्ट करता है डिमांड को। Larger the size of population greater will be the demand of a commodity. Commodity का मतलब आप product भी समझिए। देखिए अगर ज़्यादा लार्जर, अगर population का साइज ज़्यादा है तो क्या होगा, आपकी डिमांड भी ज़्यादा होगी, अधिक से अधिक। अगर population का साइज ज़्यादा है तो डिमांड भी ज़्यादा होगी। And smaller the size of population, अगर कम हुई साइज population की तो क्या होगा, smaller will be the demand of a commodity. अगर लोक संख्या मतलब population अगर कम है तो डिमांड भी कम होगी, और अगर population ज़्यादा है तो डिमांड भी कम होगी। देखिए अगर एक गाँव, अगर किसी product के एक गाँव में गाँव में अगर प्राइस डिमांड कम है क्योंकि लोक संख्या या population कम है, उसी product की जैसे मुंबई और पुणे जैसे एरिए में उसी की ज़्यादा डिमांड होगी, क्यों, वहाँ पे population ज़्यादा है। तो यहाँ पे गांव में क्या था, population कम थी तो डिमांड कम थी, और मुंबई और पुणे में क्या हुआ, population ज़्यादा तो डिमांड बढ़ गई। ये डिमांड population पे कैसे डिपेंड है, देखिए Population बढ़ी, डिमांड बढ़ी, population कम होगी, डिमांड कम होगी, बस ये size of population. Third, fourth क्या है, एक्सेप्टेंस अबाउट future price. ये क्या है देखिए, if the consumer accept the price to fall in future, अगर एक कंज्यूमर ने ये एक्सेप्ट करके रहता है, जैसे इसने क्या एक्सेप्ट किया है कि फ्यूचर में Price कम होने वाली है, the consumer accept the price of to fall in future, उसको लगा कि फ्यूचर में Price कम होने वाली है, तो अभी तो क्या हुआ, he buy less in the present at the prevailing price. तो वो क्या करेगा, अभी जो Price प्रेवलिंग मतलब करंट Price में जिस चीज़ की डिमांड करनी है वो कम कर देगा। अब अभी मैं आपको बोलूँ, आपको एक आईफोन लेना है, तो अब अगर आप आज आईफोन ले रहे हो, मैं बोलूँगा आपको एक महीने बाद में आईफोन की Price कम होने वाली है, तो आप जो करंट Price होगी उसमें आईफोन खरीद नहीं करेंगे, आप क्या बोलेंगे, मैं अगले महीने में परचेज करता हूँ। और क्या होगा, similarly if the accept the price to rise in future, rise मतलब कम, अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया कि फ्यूचर में Price कम होने वाली है या बढ़ने वाली है, तो he will buy more in the present time at the prevailing current. अगर उसको उसने ये एक्सेप्ट कर लिया कि Price फ्यूचर में बढ़ने वाली है, तो वो क्या करेगा, करंट Price में ज़्यादा चीज़ें परचेस करने वाला है। करंट Price में कैसे, अभी मैं बोलूँ कि अभी अभी उदाहरण क्या था हमारा आईफोन का, अगर अगले महीने में वो बोलूँ कि Price बढ़ने वाली है, तो आप क्या करोगे, इसी महीने में आईफोन करंट Price में आईफोन खरीदी करोगे। ये एक्सेप्ट करता है। इसमें क्या होता है, अगर आपने एक्सेप्ट किया है कि फ्यूचर में Price बढ़ने वाली है, तो आप अभी ज़्यादा खरीदी करोगे या ज़्यादा क्वांटिटी में परचेस करोगे, और मैं बोलूँ कि फ्यूचर में Price कम होने वाली है, तो आप करंट में उसकी डिमांड कम कर दोगे और फ्यूचर में उसको परचेस करोगे। अभी ये पहला, हमने पहला पॉइंट क्या देखा, Price, दूसरा Income, थर्ड क्या है, साइज ऑफ population, और fourth acceptance about future price. अभी हम पांचवा पॉइंट देखते हैं, अभी हम पांचवा पॉइंट देखते हैं, लेवल ऑफ टैक्सेस। डिमांड कैसे डिपेंड रहती है टैक्सेस पे। देखिए, high rate of taxes on goods और service would increase the price. Tax किस पे लगता है, गुड्स और सर्विस पे। टैक्स की रेट बढ़ने से क्या होता है, जो गुड्स और सर्विस की Price रहेगी वो बढ़ेगी, उसका रिजल्ट क्या मिलेगा हमें, रिजल्ट डिक्रीज इन डिमांड। अगर हाई रेट जो टैक्स रहेगा उसकी अगर रेट हाई रही तो उससे क्या होगा, Price बढ़ेगी, और Price बढ़ने से क्या होगा, डिमांड कम होगी। और गुड किसकी, गुड्स और सर्विस की, और वाइस वर्सा मतलब इसका उल्टा। और अगर जो टैक्स की रेट रहेगी वो कम होगी तो क्या होगा, product product जो product होगा गुड्स और सर्विस उसकी Price कम होगी, और Price कम होने से क्या होगा, डिमांड बढ़ेगी। यहाँ पे क्या था, हाई रेट रहेगी तो, हाँ, अगर टैक्स की हाई रेट रही तो क्या होगा, Price बढ़ेगी और डिमांड कम होगी, और कम रही तो लो रही तो क्या होगा, Price कम होगी और डिमांड बढ़ेगी। तो हम क्या देख रहे थे, determinants of demand. पहला पॉइंट हमने क्या देखा, Income, दूसरा पहला Price देखा, सेकंड Income था, third size of population, fourth Acceptance about future price. और ये फाइव कौन सा है? लेवल ऑफ टैक्सेस। इसमें और भी पॉइंट है, एक पॉइंट क्या है? Advertisement भी है, ये भी इफेक्ट करता है डिमांड को। एक पॉइंट है नेचर ऑफ product, जैसे मेडिसिन, अगर इनकी Price बढ़ी तो भी डिमांड सेम ही रहती है। थर्ड क्या है? टेस्ट, हैबिट और फैशन। ये क्या है? Determinants of demand. ये कुछ तो सात आठ पॉइंट है, मैंने पाँच ही लिए हैं। आपको पेपर में पाँच पॉइंट लिखने हैं, आप इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो। तो इस वीडियो में हमने determinants of demand. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। Thank you so much.